फेज में तेरह राज्यों की अट्ठासी सीटों पर करीब अड़सठ पॉइंट चार नौ वोटिंग हुई है। त्रिपुरा में सबसे ज्यादा उन्यासी पॉइंट छह छह परसेंट, जबकि महाराष्ट्र की अगर बात करें तो उनसठ परसेंट, बिहार में सत्तावन पॉइंट आठ एक परसेंट, एमपी में अट्ठावन परसेंट, राजस्थान में चौसठ और बंगाल में तिहत्तर परसेंट वोट पड़े। उत्तर प्रदेश में सबसे कम चौवन परसेंट के करीब मतदान हुआ है। तृणमूल कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि बंगाल के बालूरघाट और रायगंज सीट पर महिलाओं को वोटिंग से रोका जा रहा है। 2019 के आम चुनावों में इन सीटों पर 70.05 परसेंट का मतदान हुआ था। 2019 में secondphase की सीटों पर सबसे ज्यादा भाजपा को 50 और एनडीए के सहयोगी दलों ने 8 सीटें जीती थी। कांग्रेस के खाते में 21 सीटें गई थी, अन्य को 9 सीटें मिली थी। 19 अप्रैल को पहले फेज की 102 सीटों पर अड़सठ अड़सठ परसेंट वोटिंग हुई थी। 12 राज्यों की चौरानवे सीटों के लिए तीसरे चरण का चुनाव 7 मई को होगा। सातवें चरण का चुनाव 1 जून को होगा और 4 जून को नतीजे आएंगे।